नमस्कार दोस्तों दिए इस फिसने केट में एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत है अस्थानी स्वासासन पर हम लोग चर्चा कर रहे हैं और इसके पूर में इसके पहली कड़ी यानि की पंचायतों पर हम लोगों ने चर्चा किया हुआ है और आज की इस टापिक म यानि की नगरी छेत्र में अस्थानी सुसासन की बात करेंगे यहां पर जो एक तिरस्तर के धाचा बंका है वहां पर मध्यवर्ती अस्तर के अस्थानी सुसासन को नगरपाली का परिसत भीका जाता है और पूरे नगर छेत्र के जो प्रसासनी ब्योस्ता उसको नगरपाली यानि कि अस्थानिय नगर्गी छेत्र में अस्थानिय सुशासन को चोहत्तरवां समिधान संसोधन अधिनियम इसके पूर्व में इसके पूर्व में वो था पंचायटों से संबंदित और चमत्रमा समिधान संसोधन अधिनियम अधिनियम इसके इसके माद्यम से संविधान में भाग वहां पर नौ था और यहां पर नौ का है और अनसूची अगर देखा जाए तो इसके माध्यम से अनसूची 12 पार्मी अनसूची जोड़ी गई है और इसमें 18 अनुचेद और 18 बिसे यह दोनों ही इसमें सेम है 18 बिसे और 18 अनुचेद से वहां क्या था 18 से दो नीचे यानि की 16 अनुचे था लेकिन यह विसे अगर हम बात करें तो यहां पर यहां पर बना एक लाइन अगर खिंचे अठारा की तो यह दोनों ही विसे और अनुचेद नगर पालिका की संदर्व में सेम हैं लेकिन जब हम पंचायतों की बात करते ह जहां पर वहां कम है वहीं पर दूसरी तरफ विसे जादा है तो यह थोड़ा सा याद करने के लिए निहान देने की ऐसी जरूरत है कि 16 और 31 यहां पर 18 और 18 की जो बात करी गई हैं और इन अनुचेदों के माध्यम से इन विसेयों को लावट करने का प्रयास किया गया है औ और अनुचेद यहां पर 243 से आगे तो वहां पर बढ़े रहे थे तो 243 जो है नगर पालिका को समयधानिक दरजा परधान किया गया है जिससे नगरी च्षेत्र में विकास और प्रशासम की ब्योस्था को लागू किया जा सके अगर एतिहासी मून से देखा जा तो 16807 में अस्थानिय अस्तरपर नगर के छेत्र में सबसे पहले मदरास में खील गई थी saबसे पहले हांपर मदरास में ये ब्हुस्था की गई थी और 1882 में अस्थानिय अस्थानिय तर्फन को ऑनाग्ट विपन कि द्वारे आपका पाटा भी जो है 842 सिस्विध अस्थाने सुसासनियम को कहाँ भी जाता है कि एक इतिहासिक व्यस्था और प्रॉब था अब हम इसके कुछ विस्थाओं को देखने का प्रियास करेंगे आगा नगर छेत्र में जो अस्थानिय सुसासम की व्यवस्था है उसे नगर पालिका की नाम से जाता है और भारत में इस अधिनियम के मांध्यम से तिर अस्थर ये नगर पालिका की व्यवस्था की गई है पहले में है नगर पंचायत नगर पंचायत नगर पंचायत सब्द भी लिखा हुआ है और नगर सब्द भी लिखा हुआ है इसका ताथ पर यह है कि एक ऐसी ग्रामी व्योस्था जो नगर की तरफ जो है बढ़ रही है जिसमें नगर ये छेतर के गुण आ रहे हैं, लेकिन वो पूरी तरीके से नगर छेतर में परिवर्तित नहीं हो पाई है, उसे नगर पंचायत के नाम से जहना जाता है, यहां पर 5,000 से लेकर के 20,000 के बीच में इसकी जनसंख्या सामानेत्या होती है, इसी तरीके से दूसरे अस्तर पर जो है, वो नगर पाली का, नगर पाली का परिश्द, नगर पाली का परिश्द की व्योस्था की गई है, और नगर पाली का परिश्द इस जनसंख्या जो है, वो 20 के से लेकर के, इन लाख, 20,000-3,000-3,000,000 बीच में इसकी जन संख्या होती है तो नगरपाली का जो है मध्यवर्थी अस्तर प्र जैसे वहां पे छेत्र पंचायत होता था वह इसे यहां पे नगरपाली का परिसंग होती है जो जन संख्या के आधार प्रजुड़बलगी इनन ग्रतीगी है दिश्टें होता है इसी प्रकार से आगर में क्षाइब यह जो तीन लाग से इसकी आहनी अगे तक होती है तो यह नहीं जो है नगर पंचायतों की जो है यह नगर पालिका परिस्ट जो सहरी छेत्रों में सहरी छेत्रों में जो अस्थानिय सोसासन की बेवस्था जिसे नगर पालिका के नाम से जाना जाता है वो नगरपाली का जो है मो तीन प्रकार के तीन अस्तारों में बरगी किरित और विभाजित होती है जिनका क्रायटीरिया और आधार प्रमशा इस प्रतार रह से होता है उग्ला है हम लोग देखेंगे गठन इन तीनों में ही जो है नगर पंचायत नगर पालिका पालिसर और नगर निगम में सदस्य होते हैं और अध्यच्छों होते हैं तो सदस्यों का जो चुनाओं सभी सदस्यों का चुनाओं यहां पर वहां की जन्ता के द्वारा प्रते चुरूप से किया जाता है और इसी तरीके से वहां के अध्यच्छों का भी चुनाओं भी जो है वहां की जन्ता के द्वारा प्रते चुरूप से किया जाता है जब कि हम आप परते चुरूब से किया जाता था, यानि कि सदस्यों के जिन्ता के द्वारा चुने जाते थे, लेकिन यहां पर अध्यचों को भी जो परते चुरूब से चुने जाने की बेवस्था की गई है, नगरपारी का परिशत का जो अध्यच है, उसे चेर महिन के नाम से जाना जैसे कानपुर है, इलाहबाद है, लखनव है, यहां पर पावर होते हैं, क्योंकि यहां पर नगर निकम की ब्योस्ता है, और चोटे नगर ये छेत्रों में, जिनकी जनसंख्या कम है, वहां पर नगर पालिका परश्चत होती है, वहां के अध्यक्च को चेर्माइन की नम से जाना जाता है, तो यह इन से मिल करके इस तरीके की ब्योस्ता है, नगर ये छेत्रों को जो नगर पालिका है, उस नगर पालिका छेत्रों को चाहिए वो नगर निकम हो, या नगर पालिका परिसद हो, या जिलापन चाहिए तो, इन तीनों के लिए नगर पालिका सब्द प मिवाजन शेत्र में बिभाज़ सिवाजन याजाथ है और इस वाट में चुनाओं होता है उसे सभासद के नाम से जाना जाता है सभासदों रहां सोते हैं चैन समित्य तत्व के ऊपर हैं और यहां सब्स toना होती हैं और इन नलाग पाले में लोग शभा बिधान सभा के जो है सदस्यों को प्रत्मिजितु भी दिया गया है लोग सभा और राज्य सभा बिधान सभा बिधान परिशत को जो है प्रत्मिजितु भी यहां पर दिया जाता है यह सभा प्रिचन पूछे भी जा सकते हैं इसलिए जानकारी होना आउसिक है कि इनको भी व पूरी नगल पाली का जो छेत्र होता है वाडों में बटा होता है अब जहां की जनसंख्या तीन लाग से दिखोती है वहां पे वाड समितियां भी बनाई जाती है तो यह बेवस्था उनकी विशेष्था है और गठर के संदर्भ में रही है अभी इसमें जो है आरक्षर की ज हिं था खेल में आरक्षण के लिवस्था दी गुरे है इसी तरीके से आरक्षर की बाद अगर उनका कारेकाल देखा जाए तो इनका कारेकाल भी पंचायतों की तरह से पांच बर्स के लिए ही पांच पर सबने तक अपने कारें हैं यहां पर री सभी जो योगता बनाई तरीके से निधारित की गई हैं are some key कि अंगर बात किया जाए तो र को इस koşाइब करने में इनको मदद मिंसके Mount Stretch पर यहां पर भी आयोग की जो अस्थापना है वह उसी तरीके से है जैसे वहां पर है तो आयोग जो है वो दोनों के लिए जो है आयोग जो राज बित आयोग बनाये जाएगा वो पंचायतों के लिए भी काम कर रहा है और इसी तरीके से जो राज चुनाओ आयोग है वो चुनवा पंचायत और नगरिय चुनवा की नाम से जाना जाता है। कि पंचायतों नगरिये, चुनाव 2021, तो यहां पर जो आयोग की बिवस्था की गई है, वो दोनों के लिए वही है, और दोनों ही आयोग के जो है, गठन की जिम्मेदारी और राजजपाल को दिया गया है, उसके आयोग के जो है, चुनाव आयोग के आयोग तुक्की, नुक् प्रियास करेंगे जो योजनाव को संकलित करता है और उसे तो थोड़ा सा यहां पर देखने का प्रियास करेंगे निकाय की व्योस्था की गई है जो बैसिकली योजनाओं के निर्माल करने के बाद उसका संकलन करती है और सरकार कीी समख्ष परस्तूतती हुआ है बदुम容易 Чरешь के लिए और चर्थी दो प्रकार की जो ब्योस्थाय की गई है आपundos तो जिला नियोजन समीथी, जिला नियोजन समीथी, जिला नियोजन समीथी जो है, जिला के अंतरगत जो है, पंचायत और नगरपालिकाओं के द्वारा बनाई गए, जो योजनाय होती हैं, उसका संक्लिक करती हैं, और संक्लिक प्रारूप को सरकार की समझ प्रस्तूत करती हैं, इनके गठन, इनके चुनाओ, इनके कारी त्याद के संदर्व में राजविधान मंडिल के द्वारा कामून बनाया, जहने का प्राउधान किया गया था, ये तब इसमें ये बाग कही गई है, कि इसके चार बटे पांच, ये एक इंपोर्टेंट फैक्ट है, चार बटे समित बनेगे, उसमें जितने भी लोग होंगे, उनकी संख्या का चार बटे पांच भाग जो है, वो पंचायत और नगरपारिकाओं से चुने बेस अदस्यों में इसे ही रहेंगे, और इनके द्वारा जो योजनाए बनाई जाएंगी, वो इनके नियोजन समीत के जो अध् का प्रियास किया जाएगा, तो जिला नियोजन समित जो है, वो विकास का खाका प्रागूप को बनाने और उसके संक्लम करने से संबन दित है, इसी तरीके से जिला नियोजन समित के साथ महानगर, योजना समित, नियोजन समित या योजन समित महानगर नियोजन समित महानगर नियोजन समित भी नगर पालिताएं जो भी वहां की जो नगर पालिताएं होंगी उनके द्वारा बनाए गए योजनाओं का जो संकलन करेगी और संकलन को जो है अपने अध्यच के मात्यम से सरकार को प्रिशित क इसमें जहां पे चार बटा पांच सदस था वहीं पर इसमें दो बटा तीन सदस्य की बात की गई है कि ये सदस से उन छेत्र के जो है नगर पारिकाओं और पंचायतों के अध्यचू के द्वारा आपस में ही जो है इन्हीं में से जो है लिए जाएंगे यानि कि जितने भी महानगर योजना समीती बनेगी उस महानगर योजना समीती के कम से कम दो बटे तीन सदस से वहां की जो है नगर पारिकाओं और वहां के जिला पंचायत के अध्यचू से लिए जाएंगे और इनके द्वारा जो योजनाए बना जाएंगी उसका संक्रम किया जाएगा वहां महानगर योजना समीत के द्वारा सरकार को भेजा जाएगा तो इस तरीके से यहां पर जिला न्योजन समीती और महानगर योजने समीती ये दो प्रकार के जो समीतियों का भी जो है प्रा से उसको देखा और इसके साथ-साथ महानगर योजना समीति और जिलान योजन समीति को भी जो इसमें सामिल करने का प्रेयास किया, तो आज का यह टापिक बस इतना ही है, और पंचायतों के संदर में जैसा की बताया गया कि एक अप्लिकेबल टापिक बिन इधायत के आएगा आप अन्य बिश्यों के साथ जो है बेहतर दिसा में जो जारी रखिए उम्मीद करता हूं कि आसके टापिक के मार्दिम से नगल छेत्र में अस्थारी सुसासन के बारे में एक समझ लिक्सित करने में लिए लेक्चर आप लोगों को जो मादर परदान करेगा तो एकदम आपन